StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, भारत के अंदर अगर आप देखेंगे तो जो मध्यम वर्ग है, जो मिडिल क्लास जिसको हम कहते हैं, उसकी संख्या बहुत ज़्यादा बड़ा है। और आप सोचिए मध्यम वर्ग के लिए एक बड़ा सपना क्या होता है, उसके पास एक गाड़ी होनी चाहिए। गाड़ी होना जरूरी है उसके लिए, भले ही उसके अंदर सेफ्टी फीचर्स हो ना हो, भले ही उसके अंदर एयरबैग्स हो ना हो, लेकिन, लेकिन उसके अंदर सनरूफ होना चाहिए। ऐसा यहाँ पर एक सपना देखता है मध्यम वर्ग। और इसी की वजह से क्या हुआ है कि भारत के अंदर हमने जो गाड़ियों के अंदर सेफ्टी फीचर्स है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस ना करके जो कॉस्मेटिक फीचर्स होते हैं उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया गया है। अब इन सारी चीज़ों को देखते हुए आपको पता ही है कि अभी जो एक्सीडेंट हुआ है साइरस मिस्त्री का, उसके बाद से काफ़ी ज़्यादा चर्चा होने लगी है सीट बेल्ट को लेकर। तो यहाँ पर सरकार ने एक बड़ा निर्णय लिया है कि अब से गाड़ी के अंदर जितने भी पैसेंजर्स बैठे हैं, जी हाँ मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जितने भी पैसेंजर्स बैठे हैं उन सभी के ऊपर फाइन लगाया जा सकता है अगर वो सीट बेल्ट ना पहने तो। यहाँ पर आप देख सकते हो rear seat occupants not wearing seat belts to be penalized says Nitin Gadkari. इसको हम डिटेल से समझेंगे। वैसे मैं आपको बता दूं कि सरकार ने रिसेंटली यहां पर जो लॉ लाया था, कानून में बदलाव किया था, उसके अंदर ये प्रोविजन रखा है, लेकिन जाहिर सी बात है इसका कभी पालना नहीं किया जाता। तो इसको डिटेल से मैं सब कुछ आपको बताऊंगा। जो सीट बेल्ट होता है उसका वो आया कैसे, आज के प्रेजेंट डे, डे सिचुएशन में किस तरह के सीट बेल्ट होते हैं, काफी कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा यूपीएससी का बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं जिसके अंदर Prelims और मेंस की पूरी तैयारी कराई जाती है। हमारा एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है फोर्टीन ऑफ सितंबर से। यहां पर अंकित लाइव कोड इस्तेमाल करना है और ध्यान रखिएगा आज अगर आप ये लेते हो तो साथ ही साथ एक स्मार्ट कोर्स है जो रिकॉर्डेड वाला हमारा पिछला वाला यूपीएससी कोर्स है वो भी आप ले सकेंगे। लेकिन इस वाले कोर्स में मैं आपको बता दूं ये सिर्फ नाइनटीन थाउजेंड में by using the code Ankit live आपको कितने फीचर्स मिलते हैं, nine hundred plus hours of live teaching आपको मिलती है, नोट्स दिए जाते हैं, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होता है, रिविजन टेस्ट होता है, Prelims के लिए कई फीचर्स आपको मिलेंगे और एक मेंटर दिया जाएगा। कोई दिक्कत है, प्रॉब्लम है, आप अपने मेंटर से पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, minister for road transport and highways Nitin Gadkari काफी न्यूज में रहते हैं और अच्छा काम भी कर रहे हैं। आप देख ही रहोगे देश के अंदर जो रोड्स वगैरह बनाए जा रहे हैं जिस प्रकार से, एंड, एंड ये बात सही है, देश में जो हार्डवेयर इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसमें एक बड़ा तेजी से काम हो रहा है। और उन्होंने बेसिकली यहाँ पर एक इवेंट के दौरान, कल मुंबई में इवेंट के दौरान नितिन गडकरी जी कुछ बोल रहे थे और उस समय उन्होंने ये कह दिया कि अब से रेयर सीट्स पर बैठे हुए पैसेंजर पर भी पेनल्टी लगेगा अगर वो सीट बेल्ट नहीं पहनता है। इनफैक्ट मैं तो ट्विटर पर देख रहा था, जो आनंद महिंद्रा हैं उन्होंने तो यहाँ पर प्रण ले लिया है जब से ये एक्सीडेंट हुआ है उसको देखते हुए कि जब भी वो रेयर सीट पर बैठेंगे तो यहाँ पर वो भी सीट बेल्ट लगाएंगे। फॉरेन में अगर आप देखोगे तो ये ऑलरेडी काफ़ी लोग लगाते हैं, मैंने कई बार देखा है जो फॉरेनर्स आते हैं वहाँ से, तो वो जब पीछे बैठते हैं तो वो अक्सर ढूंढते रहते हैं सीट बेल्ट कहाँ है, और क्योंकि हमारे में आदत नहीं होती है तो हम सोचते हैं कि ये हो क्या रहा है। तो ये आपको सिचुएशन देखने को मिलेगा। अब देखिए ये सारी चीज़ें कब हो रही हैं, साइरस मिस्त्री वाला पूरा मामला हुआ है। साइरस मिस्त्री के केस में यहाँ पर यही बोला गया कि वो पीछे बैठे हुए थे और वो सीट बेल्ट नहीं लगाए थे। इनफैक्ट आगे बैठे हुए, देखिए इंपैक्ट कहाँ हुआ है, जो कार एक्सीडेंट हुआ है उसका इंपैक्ट आगे हुआ है, तो ज़्यादा चोट किसको आनी चाहिए थी, आगे वाले बैठे हुए जो ड्राइवर है और जो को पैसेंजर है। लेकिन यहां पर इन दोनों ने यहां पर सीट बेल्ट लगाया हुआ था। और आप सोचिए ये गाड़ी कौन सी है, गाड़ी मर्सिडीज है, काफ़ी सेफेस्ट कार है, इसकी टॉप एंड मॉडल है, जीएलसी एसयूवी है, और इसके अंदर आपको सेवन एयर बैग्स मिलते हैं। यहाँ पर ड्राइवर के लिए, नी के लिए एयर बैग, ये आप नीचे देखो यहाँ पर भी आपको एयर बैग मिलेगा, अलग अलग एयर बैग्स मिलेंगे। जो जो कर्टन एयर बैग्स होते हैं यहाँ पर रेयर साइड में, यहाँ पर जो पीछे लंबा सा बैग एयर बैग होता है वो भी मिलता है। उसके बावजूद भी यहाँ पर साइरस मिस्त्री और उनके साथ भी जो बैठे हुए व्यक्ति थे उनकी यहाँ पर मृत्यु हो जाती है। तो बताया यहाँ पर यही जा रहा है कि अगर पीछे भी अगर उन्होंने यहाँ पर सीट बेल्ट लगाया होता तो काश उनकी यहाँ पर जो जान है वो बच जाती। वैसे मैं आपको बता दूं कि जो मर्सिडीज बेंज है उनसे सवाल जवाब पूछा जा रहा है सरकार के द्वारा, और यहाँ पर उनका भी यही कहना है कि हम कोऑपरेट कर रहे हैं सरकार के साथ, क्योंकि कई सारी चीज़ें देखनी होंगी कि यहाँ पर टायर में प्रेशर कैसे था, क्या चीज़ें हो रही थी, ताकि एग्जैक्ट रीज़न यहाँ पर पता चल सके और उसी के हिसाब से आगे पॉलिसीज़ को बनाई जाए। अब देखिए यहाँ पर नितिन गडकरी जी ने यह कहा है कि कुछ दिनों के अंदर नोटिफिकेशन जो है वो आपका जारी कर दिया जाएगा, दो तीन दिन के अंदर नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, किस तरह की पेनल्टी होगी, कितनी पेनल्टी होगी, लेकिन एटलीस्ट हजार रुपए तो पेनल्टी होगा, आप ये मान के चलिए, क्योंकि कानून में ऑलरेडी लिखा हुआ है। पहले क्या होता था, पहले सिर्फ आगे के जो दो व्यक्ति बैठे हुए हैं उन्हीं के ऊपर पेनल्टी लगती थी, लेकिन सरकार ने रिसेंटली चेंजेस भी किए हैं, मैं आपको आगे बताऊंगा किसे किसके अंदर चेंजेस हुआ है, और पीछे बैठे हुए व्यक्ति पर भी पेनल्टी आराम से लगाया जा सकता है। इसके अलावा एक और इंटरेस्टिंग चीज आपको मैं सुना दूं कि आपने देखा होगा कि जब आप आगे की सीट पर बैठते हो, गाड़ी में आगे बैठते हो, तो उस समय जब आप सीट बेल्ट नहीं लगाते हैं तो अचानक से अलार्म बजने लगता है, बीप साउंड आने लगती है, राइट, जब गाड़ी चल रही होती है तो। लेकिन यही सेम चीज आपको पीछे देखने को नहीं मिलता है। नितिन गडकरी जी का अब ये कहना है कि यहाँ पर हम मैन्युफैक्चरर से बात कर रहे हैं कि किस तरीके से पीछे अगर कोई व्यक्ति बैठता है और वो सीट बेल्ट नहीं लगाता है तो वहां पर भी जो अलार्म है वो चालू हो जाएगा, बीप साउंड जो है वो आपका स्टार्ट हो जाएगा। और इसके लिए यहाँ पर ये जितनी भी कारें आती हैं देश के अंदर उन सभी सभी के ऊपर ये लागू होने वाला है। अब देखते हैं वो कब तक लागू होगा, क्योंकि वो भी बहुत जरूरी है, क्योंकि ये बहुत इरिटेटिंग साउंड होता है। ये ये साउंड होने की वजह से आप जबरदस्ती सीट बेल्ट एटलीस्ट लगा लगा लेते हैं। लेकिन आपको तो पता ही है, हम तो भारत में रहते हैं। अब भारत के अंदर क्या है ना, हम अलग अलग जुगाड़ कर लेते हैं। जुगाड़ क्या होता है, मैंने कई बार देखा और मैं काफ़ी परेशान होता हूँ, स्पेशली टैक्सीज वगैरह में जब आप बैठोगे तो इस तरह का आपको जुगाड़ देखने को मिलेगा। बेसिकली क्या है कि कोई व्यक्ति बैठ गया, अब यहाँ पर उसको सीट बेल्ट लगाना है इस तरह से, तो इस तरह का जो बीप अलार्म स्टॉपर, इसको बीप अलार्म स्टॉपर कहा जाता है, ये खरीद लेते हैं मार्केट से और उसको सिंपली पुट कर देते हैं और इसमें सीट बेल्ट नहीं लगा रहता। आप सोचिए, हम अपने खुद के सेफ्टी के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं इस चीज में, राइट। तो ये जो पूरी मैन्युफैक्चरिंग होती है देश के अंदर, इन सबको सरकार बैन करने वाली है। जी हाँ, यहाँ पर आप देख पाओगे ये, ये जो क्रैश हुआ है साइरस मिस्त्री का, इसके बाद से government to ban seat belt beep alarm stoppers in India. तो ये, ये आई थिंक बहुत ही अच्छा लगा मुझे जानकर, लेकिन उसके बावजूद भी I am sure कि भारत में कुछ ना कुछ जुगाड़ निकल जाता है। जैसे ये सीट बेल्ट आप देख रहे हो, इसको पता नहीं कैसे ये सीट के पीछे से लाकर और फिर इस तरह से यहाँ पर लगा देते हैं और ऐसा लगता है कि ये सीट बेल्ट जो है लगा हुआ है। खैर जो भी है, यहाँ पर ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। लेकिन लॉस क्या कहता है, कानून क्या कहता है सीट बेल्ट को लेकर, वो मैं आपको बता दूं। देखो 2019 के पहले जो हमारे देश में कानून था मोटर व्हीकल से रिलेटेड, वो था मोटर व्हीकल एक्ट 1988। उसके अंदर सिर्फ फ्रंट में बैठे हुए पैसेंजर के लिए ही सीट बेल्ट कंपलसरी था, ठीक है। तो न-, 2019 के पहले तो यही चल रहा था और जो ट्रैफिक पुलिस है वो आपका आगे वाले लोगों के लिए ही यहाँ पर चालान काट सकता था। लेकिन 2019 में अगर आपको याद हो, इनफैक्ट मेरा, मैंने एक वीडियो भी बनाया था 2019 में, मुझे याद है ये जब ये पास हुआ था, तो मोटर व्हीकल अमेंडमेंट एक्ट 2019 ये पास हुआ था और इसके अंदर सेक्शन 194 ये कहता है कि चाहे आगे बैठे हो या फिर रियर सीट में बैठे हो, अगर आपने सीट बेल्ट नहीं लगाया है तो आपके ऊपर हजार रुपए एटलीस्ट चालान किया जा सकता है। अब इसमें चेंजेस किए जाते हैं, डिपेंड करता है सरकार क्या रूल लाती है। लेकिन क्या आप में से बता सकते हो कितने लोग, इनफैक्ट मुझे भी शायद ये नहीं पता था, ये जो पीछे बैठने पर भी चालान लग सकता है। अब मान लो आप किसी ट्रैफिक सिग्नल पर खड़े हो और, और ट्रैफिक पुलिस आपसे आके कहे कि पीछे आप सीट बेल्ट नहीं लगाए हो, आप तो हंस दोगे कि पीछे कौन सीट बेल्ट लगाता है। एंड ये होता है, ये, ये ऐसा नहीं है कि आप, आप लोग, मैं, मैं, मैं भी शायद ये कर सकता था, ठीक है। तो ये अभी तक धारणा यही रही है कि पीछे बैठे हुए व्यक्ति को सीट बेल्ट शायद नहीं लगाना होगा, कंपलसरी नहीं है। लेकिन 2019 में मैं आपको बता दूं जो कानून है उसके अंदर क्लियरली लिखा हुआ है कि उसके ऊपर भी कंपलसरी है और ट्रैफिक पुलिस मैन भी ध्यान नहीं देता, वो सिर्फ आगे ही ध्यान देता है। और ट्रैफिक पुलिस का भी ये कहना है कि देखिए अगर हम कैमरे वगैरह का भी इस्तेमाल करें तो रियर सीट पर देखना कैमरे से बहुत मुश्किल होता है, तो इसके लिए थोड़ी सी मुश्किल आ सकती है। खैर जो भी है, मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ कि एक वीडियो इशू किया गया था in public interest by the Union Ministry of Road Transport and Highways, और उन्होंने ये कहा था कि अगर आप सीट बेल्ट लगाते हो इसकी वजह से जो एक्सीडेंट के अंदर मृत्यु है 80% तक कम हो सकती है, 80% जो इंपैक्ट है वो कम हो सकता है। सोच के देखिए कितना बड़ा चांस होता है हमारे जीवन को बचाने का, लेकिन फिर भी हम इसके साथ खिलवाड़ करते हैं। वैसे मैं आपको ये बता दूं कि सरकार ने सभी गाड़ियों में, जी हाँ सभी गाड़ियों में, कोई भी प्राइस रेंज की गाड़ी हो, हर एक पैसेंजर के लिए रेयर सीट में आपने देखा होगा 3 लोग अगर बैठ सकते हैं, यहाँ पर 2 और एक बीच में बैठ सकते हैं, तीनों के लिए यहाँ पर सीट बेल्ट होना चाहिए। कौन सा? 3 पॉइंट सीट बेल्ट होना चाहिए, ये कंपलसरी कर दिया है, ठीक है। अब आप में से कई लोग सोचेंगे 3 पॉइंट सीट बेल्ट क्या होता है। मैं थोड़ा सा इवोल्यूशन पर आता हूं कि सीट बेल्ट का इवोल्यूशन कैसे हुआ। देखो सबसे पहले 1800 में यहां पर बताया गया कि जो जॉर्ज कैली, कैली हैं, Basically he was an English aviation innovator. तो उन्होंने बेसिकली उस समय जो एयरक्राफ्ट होती थी उसके लिए सीट बेल्ट को जो है वो यहाँ पर क्रिएट किया था। अब सीट बेल्ट पहले क्या होता था कि अगर आप देखोगे एयरक्राफ्ट में आज भी क्या होता है, जब आप एरोप्लेन में बैठते हो तो ये टू पॉइंट वाला होता है, यहाँ से लेकर यहाँ लगता है सिंपली, आपके सोल्जर पर ये वाला प्रोटेक्ट नहीं होता है। फिर फाइनली आगे चलकर क्या होता है आप देख पाओगे 1959 में वॉल्वो, एक गाड़ी है आपने सुना होगा, लग्जरी कार है वॉल्वो, और वॉल्वो जानी ही यहाँ पर सेफ्टी पर्पज से जा, जाती है। जितने भी आज के डेट में आप सेफ्टी फीचर्स देखते हो ना कंपलसरी जो अच्छे होते हैं, वो एक्चुअली वॉल्वो के द्वारा ही लाया गया। तो वॉल्वो ने यहाँ पर एक स्वीडिश इंजीनियर को कहा था कि आप जो गाड़ियों के लिए एक प्रॉपर सीट बेल्ट का इन्वेंशन करिए, और यहाँ पर नील्स बोहलिन ने ये इन्वेंट किया था V type three point seat belt. इसको हम कहते हैं वी टाइप थ्री पॉइंट। थ्री पॉइंट कैसे, एक पॉइंट यहाँ पर लगता है, दूसरा यहाँ से अटैच होता है, तीसरा यहाँ से होता है। तो ऑटोमेटिकली क्या होता है, पहले क्या होता था कि अगर आप सिर्फ यहाँ दो पॉइंट लगाओगे तो आपका अप, अपर वाला बॉडी जो है वो आपका इजीली गिर जाता था सामने, ठीक है, तो वो सेफ नहीं रहता था उतना। लेकिन इससे क्या होता है कि आप स्टिल रहते हो, आपका अपर बॉडी और लोअर बॉडी दोनों ही यहाँ पर काफी अच्छे से प्रोटेक्ट हो सकता है। इसी को थ्री पॉइंट सीट बेल्ट कहा जाता है। इनफैक्ट यहाँ पर एक साइंस एक्सपेरिमेंट भी किया गया था कि किस तरीके से जो सीट बेल्ट है वो आपको प्रोटेक्ट करता है। मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं। अगर मान लीजिए कोई गाड़ी है वो 100 किलोमीटर की रफ्तार पर जा रही है, 100 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से जा रही है, और पीछे बैठा हुआ व्यक्ति का जो वेट है, वजन है, वो 80 केजी है, पीछे बैठा हुआ है, ठीक है, रेयर सीट पर, और अगर उसने सीट बेल्ट नहीं लगाया है और गाड़ी 100 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से जा रही है और कोई एक्सीडेंट होता है, तो क्या आपको पता है कितना फोर्स जनरेट होता है उसकी वजह से? 30,864 जाउल्स। और सोच के देखिए इतना फोर्स जनरेट होगा तो उसके बॉडी के साथ कितना बड़ा इंपैक्ट आ सकता है। इनफैक्ट यहाँ पर मैं आपको एक तस्वीर से एक और चीज आपको दिखाना चाहता हूं। ये अगर आप देखोगे यहाँ पर आगे दो व्यक्ति बैठे हैं, मान के चलो, मान के चलो कि दोनों ने सीट बेल्ट पहना हुआ है। पीछे अगर आप देखोगे तो ये वाला जो व्यक्ति है इसने सीट बेल्ट पहना हुआ है, लेकिन इस व्यक्ति ने सीट बेल्ट नहीं पहना है, मान के चलो, ठीक है। अब होगा क्या कि यहां पर आप देखोगे जैसे ही क्रैश हुआ तो पीछे वाला व्यक्ति बहुत तेजी से आगे की तरफ जाएगा, और फिर यहां पर पिक्चर में देखिए वो आगे की तरफ चला गया, लेकिन पीछे बैठा हुआ व्यक्ति आराम से इस पोजीशन पर है। और होता क्या है कि अगर मान लो सामने बैठे वाला व्यक्ति सीट बेल्ट लगाया भी है, लेकिन पीछे बैठे वाले व्यक्ति ने सीट बेल्ट नहीं लगाया था, इसकी वजह से वो जब आगे आएगा तो आगे वाले व्यक्ति को भी यहां पर नुकसान पहुंच सकता है। तो ये सभी लोगों के लिए, अंदर बैठे हुए लोगों के लिए, बाहर बैठे हुए लोगों के लिए, सबके लिए नुकसानदायक है। और इसी की वजह से जो सीट बेल्ट है वो लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। लेकिन अगर हम भारत के अंदर बात करें, जो एटीट्यूड है सीट बेल्ट को लेकर वो बहुत ज़्यादा खराब है। इनफैक्ट 2017 में मिनिस्ट्री ने यहाँ पर एक वीडियो डाला था सीट बेल्ट को लेकर। क्या आपको पता है इसमें व्यूज़ कितने थे? 117, जी हाँ 117, बस इतने ही व्यूज़ थे।
इतना तो अगर कोई टिकटॉक बना देगा छोटा सा बच्चा, उससे ज़्यादा व्यूज़ आ जाएंगे। सोच के देखिए, इतने ही व्यूज़ थे। और कंप्लायंस के मामले में तो मैंने आपको पहले ही बताया कि कोई पालना नहीं करना चाहता भारत के अंदर। जो रेयर सीट तो छोड़ दीजिए, आगे नहीं लगाते हैं तो रेयर सीट का आप क्या क्या बात करोगे। टैक्सी ड्राइवर्स वगैरह मैंने आपको बताया था ऑलरेडी, यहाँ पर जो स्ट्रैप है उसको जस्ट लगा देते हैं शोकेस के लिए, और जो ट्रैफिक पुलिस आता है उसी को बस दिखाने के लिए सीट बेल्ट लगाया जाता है। और यहाँ पर अगर हम बात करें इंडियंस के, के लिए तो हम ज़्यादा सेफ्टी पर ध्यान नहीं देते, सेफ्टी पर खर्चा नहीं करना चाहते। हमारा सबसे ज़्यादा ध्यान किधर होता है? माइलेज के ऊपर होता है। यहाँ पर कितना ज़्यादा माइलेज हमें मिलती है, जो जो सेकेंडरी फीचर्स होते हैं, क्रिएचर कंफर्ट्स होते हैं, उसके ऊपर हमारा ध्यान होता है यहाँ पर। और सेंट्रल गवर्नमेंट ने, मैं आपको बता दूं कि फर्स्ट अक्टूबर से ये प्लान करा, जी हाँ, इसी साल फर्स्ट अक्टूबर से ये प्लान है कि जितने भी पैसेंजर्स, मतलब सभी के लिए यहाँ पर एयर बैग्स होना चाहिए, सिक्स एयर बैग्स कंपलसरी होना चाहिए, ऐसा सरकार ने प्लान कर रखा है। लेकिन खबर यहाँ पर यह आ रही है कि हो सकता है इस प्लान को और डिले कर दिया जाए, क्योंकि जो स्मॉल कार मैन्युफैक्चरर्स होते हैं उनकी तरफ से ये पुशबैक आ रहा है। स्पेशली भारत के अंदर आपको पता ही है, हर दूसरी गाड़ी जो बिकती है वो मारुति की होती है, मारुति सुजुकी। तो मारुति सुजुकी ने बेसिकली इसको पुश करने का कोशिश किया है, क्योंकि उनका कहना है कि हम काफ़ी सस्ती कार निकालते हैं और, और सभी के लिए अगर एयरबैग्स लाया जाएगा, सिक्स एयरबैग्स लाया जाएगा, तो इसकी वजह से कॉस्टिंग बढ़ जाएगी और अल्टीमेटली लोगों के लिए कार खरीदना महंगा हो जाएगा। तो देखना होगा कि क्या इसको फर्दर डिले किया जाता है, नहीं किया जाता है। लेकिन ये ऐसा नियम आने वाला था फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से। और इसके अलावा अगर हम बात करें भारत के अंदर रोड एक्सीडेंट्स के बारे में, हर साल फोर चार लाख से ज़्यादा एक्सीडेंट्स होते हैं। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो इसमें से वन क्वार्टर ट्वेंटी फाइव परसेंट की मृत्यु हो जाती है। जो 2021 का NCRB national crime record bureau का डेटा सामने आया है लेटेस्ट, उसके अंदर यही बताया गया है कि one lakh fifty five thousand लोगों की मृत्यु हुई थी 2021 में इंडियन रोड्स पर। अब कितने तो आपके अनकाउंटेड होते हैं जो कि काउंट भी नहीं हो पाते। 2021 में जो total number of road accidents है उनकी संख्या चार लाख तीन हजार के आसपास थी। और अगर हम रेयर सीट बेल्ट के अवेयरनेस की बात करें, आप देखिए एक परसेंट लोग भी रेयर में सीट बेल्ट नहीं लगाते। ये बात एकदम बिल्कुल सही है, कोई डाउट नहीं है इसमें। इनफैक्ट 37% ऐसे लोग थे जब सर्वे किया गया और यहां पर उनको पता ही नहीं था कि रेयर सीट पर जो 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 चलान है वो भी कट सकता है। 23-24% ऐसे लोग हैं जिनको पता ही नहीं है कि रेयर में भी सीट बेल्ट होता है, उनको जस्ट यही आइडिया है कि आगे ही सीट बेल्ट जो है वो होता है। इनफैक्ट यहाँ पर जो एक, एक, एक आंकड़ा सामने आया था रिपोर्ट के आधार पर, वो ये बताया गया है कि 2020 में 15,000 लोगों की मृत्यु हुई थी अकेले सिर्फ सीट बेल्ट नहीं लगाने से। अगर सीट बेल्ट लगा लेते तो उनकी जान बच सकती थी। 39 लगभग 40,000 के आसपास काफी सीरियस इंजर्ड हुए थे बिकॉज उन्होंने सीट बेल्ट नहीं लगाया था।
तो आई होप कि इसके माध्यम से आपको समझ में आ रहा होगा कि ये कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इससे भी ज़्यादा, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेरे ख्याल से वो है कि आप एटलीस्ट ट्रैफिक जो रूल्स हैं, नियम्स हैं, उनका पालन कीजिए। इनफैक्ट यहाँ पर एक और मैं खबर पढ़ रहा था कि साइरस मिस्त्री जी का जो डेथ हुआ है, इसमें जो मर्सिडीज, जो गाड़ी शामिल है ना, उसका भी अपना इतिहास है। ये जो मर्सिडीज गाड़ी आप देख रहे हो साइरस मिस्त्री की, वो जब जब ट्रैक रिकॉर्ड देखा गया तो पता चला कि उसने कई बार ऑलरेडी सिग्नल्स जंप किया हुआ है, हाई स्पीड में किया हुआ है। ये भी गाड़ी काफ़ी ज़्यादा स्पीड में थी ऐसा बताया जा रहा है। तो अल्टीमेटली कितना भी फीचर्स ला दिए जाएं, अगर आप ट्रैफिक सिग्नल, ट्रैफिक का पालन नहीं करेंगे तो इसकी वजह से आपकी जो, जो मृत्यु है जो है वो जा सकती है। और ये पूरा वीडियो था दोस्तों, आप आई होप कि आपको काफ़ी कुछ समझ में आया होगा। जाने से पहले काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो ये जो सिग्नल होता है ट्रैफिक सिग्नल, इसका मतलब क्या है? क्या आप में से कितने लोग बता सकते हैं इसका मतलब क्या होता है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया यूपीएससी की तैयारी अब आप कर सकते हैं by using the code Ankit live, क्योंकि यहाँ पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है और जो पूरी तैयारी है यूपीएससी की कराई जाती है। ध्यान रखिएगा आज आपके पास मौका है कि आपको स्मार्ट कोर्स भी इसके साथ एडिशनली मिल जाएगा। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।